दोस्तों आज मैं लेके आ गया हूं आपके लिए पोस्टग्रेस SQL का पार्ट 19। ये बिल्कुल उसी तरह से वर्क करेगा जैसे हमने पार्ट 18 में देखा था, जिसे हम कहते हैं left outer join. आज हम सीखने जा रहे हैं right outer join. ये चलता कैसे है एंड टू एंड सीखेंगे, बट इसमें एक चैलेंज क्वेश्चन है, वो आप लोगों को कंप्लीट करके मुझे डिस्क्रिप्शन में आंसर देना है। चलिए देख लेते हैं। पहले right outer join के लिए हमारे पास दो टेबल होना चाहिए। अब एग्जैक्टली right outer join बिल्कुल left outer join जैसे चलता है। लेफ्ट में हमारी जो वैल्यू आ रही थी वो लेफ्ट टेबल के थ्रू आ रही थी, राइट में जो सारी की सारी वैल्यू लाएगा वो राइट टेबल के थ्रू लाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक टेबल है यूनिक आईडी और रीजन का, दूसरी टेबल है यूनिक आईडी और सेल्स का। अब अगर मैं right outer join लगाऊंगा तो ये पूरे का पूरा टेबल कंसिडर हो जाएगा, ये पूरे का पूरा टेबल पॉपुलेट करवा देगा और ये मैच करेगा कि हमारे लेफ्ट टेबल में कौन से कौन से डेटा यूनिक है या मैच हो रहा है, उनकी इंफॉर्मेशन लाके देगा। नहीं मैच हुए तो नल वैल्यूज। थोड़ा और डिटेल एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने बोला हमारे दोनों टेबल में क्या-क्या मैच है। मैं बोलता हूँ राइट टेबल में हमारा फर्स्ट यूआईडी 1 मैच है, यहाँ पे भी यूआईडी 1 है, ठीक है जी। हमारा एक और यूआईडी 3 और यूआईडी 3 दोनों टेबल में मैच है। तो आइडियली हमें right outer join लगाना है। Right outer join जैसे मैंने बोला राइट टेबल को कंसिडर करके अपनी वैल्यू पॉपुलेट करेगा। तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी, कुछ इस तरीके से। ये पूरे का पूरा पहले तो राइट का डेटा ले आया यहाँ पे, जितने भी आईडीज हैं, जितने भी रीजन्स हैं, सब पॉपुलेट करा दिए। अब जाके मैच करता है लेफ्ट टेबल में कौन से कौन से मैच हो रहे हैं। जैसे यूआईडी 1 मैच हो रहा है तो इसे यूआईडी 1 की 20 जो वैल्यू है वो यहाँ पे पुट कर दी। सेम यूआईडी 3 मैच हो रहा है, यूआईडी 3 की 50 जो वैल्यू है वो यहाँ पे पुट कर दी। यूआईडी 9 और यूआईडी 7 मैच नहीं हो रहा है यहाँ पे, तो उनकी जगह से नल वैल्यूज दे दी। चलिए ये तो रहा आपका right outer join. अगर आपको ज्यादा डिटेल समझना है तो आप left outer join जो इससे पहले वाली वीडियो है वो आप जाके चेक करिए, क्योंकि अब आपके पास आने वाला है चैलेंज क्वेश्चन। ये मैं आपको बताऊंगा नहीं, ये आप लोगों को करके मुझे देना है। तो चलिए अपने पोस्टग्रेस SQL में चलते हैं। यहाँ पे हम आ गए हैं अपने पोस्टग्रेस SQL में। अब आपको कौन से दो टेबल को कंसिडर करना है, आपको करना है एक तो फिल्म टेबल को, एक आपको करना है इन्वेंट्री टेबल को। अब इन दोनों में आपको right outer join लगाना है, उसके साथ-साथ मुझे बताना है कि कौन सी नल वैल्यूज हैं। अगर आपके पास नल वैल्यूज आती है तो सेकंड आपको वेयर स्टेटमेंट लगाना है और उन नल वैल्यूज को रिमूव करना है। क्वेश्चन क्लियर है? आपको right outer join लगाना है फिल्म टेबल में और इन्वेंट्री टेबल में। उसके बाद इसमें जो नल वैल्यूज है वो आपको चेक करना है कितनी नल वैल्यूज आ रही है। आपको मैच क्या करना है, आपको करना है फिल्म आईडी, और फिल्म आईडी को आप यहाँ पे मैच कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको देखना है ये फिल्म आईडी जो हमारे राइट टेबल है, जो हमारे फिल्म टेबल के अंदर है, कितने मैच हो रहे हैं। अगर ये मैच हो रहे हैं तो ठीक, नहीं हो रहे तो आपको सिंपल सिंपल उनको एक्सक्लूड करना है, नल वैल्यूज को आपको एक्सक्लूड करना है वेयर स्टेटमेंट से।
क्वेश्चन क्लियर है? तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, ये एक चैलेंज क्वेश्चन है, आप लोग इसे करके मुझे डिस्क्रिप्शन में आंसर दो, मैं आप लोगों को देख के बताऊंगा कि आप लोगों ने सही किया है या गलत। तो इसी के साथ हम हम ये वाली वीडियो यहाँ पे जो right outer join है इसको एंड करते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल left outer join जैसे ही है। लेफ्ट मैंने डिटेल में बताया था इससे पहले वाली वीडियो में, वो आप जाके चेक कर लीजिए। चलिए दोस्तों, आप लोगों का आंसर का इंतजार रहेगा मुझे, आप लोग आंसर जरूर देना। आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना, और इस वीडियो को जो भी सीक्वल सीखना चाहे उन सभी के साथ शेयर जरूर करना। आप लोगों ने वीडियो देखी इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।